हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं असेसमेंट ईयर 24-25 का इनकम टैक्स रिटर्न ITR-1 किस तरह से फाइल किया जाता है, ये आज हम प्रैक्टिकली इनकम टैक्स पोर्टल पर देखने वाले हैं। सबसे पहले आपको इनकम टैक्स पोर्टल पे लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपको इस टाइप का डैशबोर्ड दिख जाएगा। या तो आपको फाइल नाउ के ऑप्शंस पे क्लिक करना है या फिर ई फाइल के ऑप्शंस में income tax return, file income tax return के ऑप्शंस पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर जाएंगे, आपको सबसे पहले असेसमेंट ईयर सेलेक्ट करना है, असेसमेंट ईयर 24-25 और select mode of filing online. इसके बाद आपको कंटिन्यू के ऑप्शंस पे क्लिक करना है। To file fresh income tax return, जब आप ओपन करेंगे तो आपके पास में ये ऑप्शंस आएगा। यहाँ पर आपको स्टार्ट न्यू फाइलिंग के ऑप्शंस पे क्लिक करना है। Select the status applicable to you to proceed further. आप इंडिविजुअल है इसलिए इंडिविजुअल पर ऑलरेडी टिक है, आपको यहाँ पे कंटिन्यू करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर फॉर्म सेलेक्ट करना है, तो हमें फॉर्म फाइल करना है ITR-1, तो ITR-1 file करेंगे। ITR-1 के बाद प्रोसीड विद ITR-1। ITR-1 किसके लिए फाइल होता है? जिसकी सैलरी से इनकम है, जिसके हाउस प्रॉपर्टी से है और जिसका इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज से इनकम है और टोटल इनकम 50 लाख रुपीस तक है, तो आपको ITR-1 file करना है। अगर आपकी एग्रीकल्चर इनकम है और वो इनकम अगर आपकी 5000 रुपीस तक है तो आप ITR-1 file कर सकते हैं, अदरवाइज फिर आपको ITR-2 के ऊपर मूव करना पड़ेगा। यहां से आपको लेट्स गेट स्टार्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। Are you filing the income tax return for any of the following reason? आप ये इनकम टैक्स रिटर्न क्यों फाइल कर रहे हैं, इसके लिए आपको यहाँ पर रीजंस पूछ रहे हैं। तो आपको सबसे पहले ऊपर वाले ऑप्शंस पे taxable income is more than the basic exemption limit, यानी कि जिसकी बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से ज्यादा इनकम है तो आपको इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करना होता है, इसलिए इस ऑप्शन पे आप क्लिक करें। देन कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करें। कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करते ही सर आपको यहाँ पे ये शेड्यूल्स ओपन हो जाएंगे। टोटल 5 शेड्यूल्स हैं। सबसे पहले आपको पर्सनल इंफॉर्मेशन के शेड्यूल्स पे आपको क्लिक करना है। ये जो शेड्यूल्स है ये आपके पर्सनल इंफॉर्मेशन है, आपका नेम, आपका पेन नंबर्स, आपका contact and nature of employments, आपको अदर सेलेक्ट करना है। Filing section, filing under section 139 sub section 1, आप ड्यू डेट से पहले इनकम टैक्स रिटर्न फाइल कर रहे हैं। ड्यू डेट है इंडिविजुअल की 31 जुलाई 2024, तो इसके पहले अगर आप रिटर्न फाइल कर रहे हैं तो आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर आप इसके बाद रिटर्न फाइल कर रहे हैं और 31 दिसंबर के पहले फाइल कर रहे हैं तो आपको belated return filing after the due date के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो यहां पर हमने क्लिक कर दिया। इसके बाद आपको नीचे जाना है। Do you wish to exercise the option under section 5115 BSc opting out of new tax regimes? Sir financial year 23-24 से आपका new tax regimes by default आपका हो गया, यानी कि अब जो टैक्स कैलकुलेशन होगा वो टैक्स कैलकुलेशन आपका न्यू टैक्स रिजाइम के हिसाब से होगा। न्यू टैक्स रिजाइम्स में स्लैब रेट है सर 0 से 3 लाख तक आपको 0% टैक्स पे करना है, 3 से 6 लाख आपको 5% टैक्स पे करना है, 6 से 9 आपको 10%, 9 से 12 15 और 12 से 15 20%, और इसके ऊपर है तो तीस परसेंट। अगर आपकी इनकम सात लाख रुपए तक है तो आपको सेक्शन 87 ए के थ्रू 25,000 रुपीज तक का रिबेट मिल जाता है, यानी कि अगर आपकी इनकम सात लाख तक है तो आपको जीरो टैक्स पे करना है। तो यहाँ पर हम इस ऑप्शन को अभी नो कर रहे हैं। ऑप्शन नो करने का मतलब हम रेगुलर यानी कि न्यू टैक्स रिजाइम्स के थ्रू ही हम इनकम टैक्स रिटर्न फाइल कर रहे हैं, इसलिए इस ऑप्शन को हम यहाँ पे नो करेंगे। बैंक डिटेल्स आपकी यहाँ पे होनी चाहिए, वो बैंक डिटेल्स आपकी वैलिडेटेड होनी चाहिए, ये चीज का आप ध्यान रखें। आपका पैन कार्ड के साथ आधार कार्ड आपका मैच होना चाहिए। देन आपको यहाँ पे कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करना है, तो आपका पर्सनल इंफॉर्मेशन का शेड्यूल्स आपका यहाँ पे कंफर्म हो गया। अगर इसमें कुछ एरर आ रही है तो लास्ट में जब आप रिटर्न वैलिडेट करेंगे वहां पर वो एरर आपको शो कर देगा, तो कुछ भी एरर है तो आप उसका सॉर्ट आउट आप वहां पर भी कर सकते हैं। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट्स होता है sir gross total income. Gross total income का मतलब सभी हेड्स की नेट इनकम को अगर हम ऐड करते हैं तो ग्रॉस टोटल इनकम आती है। तो यहाँ पर हम क्लिक करते हैं ग्रॉस टोटल इनकम पे। जैसे ग्रॉस टोटल इनकम के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे सर ये ऑप्शन है, इसको स्किप द क्वेश्चन पे क्लिक करके आप इसको यस कर दीजिएगा। अब सबसे पहला जो हेड है हमारा वो है sir income from salary. Income from salary के लिए आपके पास में Form 16 है, यानी कि अगर आपके एम्प्लॉयर ने आपको Form 16 दे दिया है तो वो आप उससे Form 16 से आप इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करें। यहां पर सर उन्होंने बताया है gross salary, salary as per section content in section seventeen subsection one twelve lakh eighteen thousand nine five seven. ये आपके एम्प्लॉयर ने उनके टीडीएस की रिटर्न 24 क्यू रिटर्न्स के अंदर ये डिटेल शो की थी कि आपकी टोटल इनकम सैलरी की इतनी है। तो ये टोटल इनकम हमको यहाँ पर सर फिल कर देनी है। तो यहाँ पर हम ग्रॉस सैलरी के ऑप्शंस पे यहाँ पर एडिट के ऑप्शंस पे जाएंगे और यहाँ पर ऑप्शंस पे डालेंगे सर ये कितनी है twelve lakh eighteen thousand nine five seven. Value of perquisites as per section 17 subsection 2, तो यहाँ पर लिखा हुआ sir value of perquisites section 17 subsection 2 2355, इस ऑप्शन पे क्लिक करना है 2355 और यहाँ पर आपको फिगर आउट कर देना। तो टोटल आपकी इनकम आ गई twelve lakh twenty one thousand three one two, twelve lakh twenty one thousand three one two. Okay, profit in lieu of salary sir कुछ नहीं है। Income retirement benefit section under section 89 किसी भी कंट्री से उनका कोई भी अमाउंट नहीं है, तो यहाँ पर आपको अमाउंट कुछ भी इंटर करने की जरूरत नहीं है। एग्जेम्प्टेड अलाउंसेस, अगर आप न्यू टैक्स रिजाइम्स के थ्रू रिटर्न फाइल कर रहे हैं तो वहां पर आपको किसी भी अलाउंसेस का कोई भी डिडक्शन आपको यहाँ पर नहीं मिलता। अगर आपको एचआरए मिला है, आप एक्चुअल में रेंट पे भी कर रहे हैं, फिर भी आपको इसका डिडक्शन नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर आपकी जो नेट सैलरी आ जाती है ये आ जाती है sir twelve lakh twenty one thousand three one two. अब बात करते हैं standard deduction section 16 subsection I A, fifty thousand rupees का डिडक्शन आपको न्यू टैक्स रिजाइम में भी मिलता है, ओल्ड टैक्स रिजाइम में भी मिलता था आपको, न्यू टैक्स रिजाइम में भी मिलता है। बाकी के ये दो डिडक्शन आपको न्यू टैक्स रिजाइम में नहीं मिलता है। तो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज आपका ये माइनस हो जाएगा, तो टोटल इनकम आपकी हो जाएगी sir eleven lakh seventy one thousand three one two. इस ऑप्शन पे आप क्लिक कीजिएगा। तो ये हो गया सर आपका इनकम फ्रॉम सैलरी का शेड्यूल। इनकम फ्रॉम सैलरी का शेड्यूल आप Form 16 से इजीली फाइल कर सकते हैं।
अब बात करते हैं सेकंड शेड्यूल जिसका नाम है इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी। अब आपको ये ध्यान रखना है कि अगर आप न्यू टैक्स रिजाइम में हैं तो और प्रॉपर्टी अगर आपकी सेल्फ ऑक्यूपाइड है, सेल्फ ऑक्यूपाइड का मतलब आप खुद के घर में रह रहे हैं, आपने उस प्रॉपर्टी के ऊपर लोन लिया हुआ है, उस लोन का आप इंटरेस्ट पे कर रहे हैं। ऑल टैक्स रिजाइम में आपको उसका डिडक्शन मिलता था, लेकिन न्यू टैक्स रिजाइम में आपको इंटरेस्ट का डिडक्शन आपको नहीं मिलेगा, चाहे आपने वो उस पर लोन पे किया हुआ हो। अगर आप वो प्रॉपर्टी रेंटेड करते हैं तो आपको उस पर जो इंटरेस्ट पे करते हैं उसका डिडक्शन आपको मिलता है। हम ये मान के चलते हैं कि अभी इस पर्सन से कोई भी प्रॉपर्टी रेंटेड नहीं की हुई है, वो जो कुछ भी रह रहे हैं वो खुद के घर में रह रहे हैं, सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी है, इसलिए उनको इंटरेस्ट का डिडक्शन न्यू टैक्स रिजाइम में नहीं मिल रहा है। तो इस हेड को हम क्या करेंगे सर, स्किप कर देंगे। अब बात करते हैं sir income from other sources की। अगर आपके इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में यहाँ पर कोई भी अगर इनकम है तो यहाँ पर आपको फिल करना है। जैसे for example interest from saving bank accounts, उनके इनकम है फॉर एग्जांपल 2355, और दूसरी इनकम है उनकी, यहाँ पे ऐड अनदर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और अच्छा ये तो एग्जेम्प्टेड इनकम है, सॉरी। अगर आपकी कोई दूसरी इनकम है इसके साथ साथ में तो वो भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। Add another income, select income, interest from deposit, उनका पंद्रह हजार रुपये का फॉर एग्जांपल इंटरेस्ट डिपॉजिट है। जब भी आप income tax return file करें सबसे पहले आपको 26 AS और AIS रिपोर्ट आप किसी भी पर्सन का चेक कर लें, ताकि उसके अंदर जो भी इनकम होगी वो इनकम वहां पर शो हो जाएगी। तो AIS रिपोर्ट के लिए ऑप्शंस आपका यहाँ पे है और 26 AS डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पे जाना, व्यू फ्रॉम 26 AS डाउनलोड करना, ठीक है। तो आप यहाँ से कर सकते हैं, इस ऑप्शन को आप ऐड कीजिएगा। तो आपने सर जितनी भी इनकम की डिटेल्स थी वो इनकम की डिटेल्स आपने यहाँ पर फिलअप कर दी। इसके बाद टोटल इनकम आपकी आ गई सर 11,88,667। अब इसको आप यहाँ पे कंफर्म कर दीजिए, आपका ग्रॉस टोटल इनकम का शेड्यूल्स आपका कंप्लीट होता। आप चलते हैं sir total deductions. Total deductions में यहाँ पे ओनली फॉर आपको डिडक्शंस मिलता है section 80 CCD sub section 2। National pension scheme के अंदर अगर एम्प्लॉयर ने इन्वेस्ट किया है आपके बिहाफ पे तो आपको उसका डिडक्शंस मिलेगा, बाकी किसी भी चीज का डिडक्शंस आपको यहाँ पर नहीं मिलता है, इसलिए यही ऑप्शन ओपन है। तो यहाँ पर सर उन्होंने कहाँ पे किया हुआ है कुछ अगर देखते हैं, अगर उन्होंने किया हो, ये किया हुआ इनकम है यहाँ पे, ये ये ये, ये रहा, ये रहा deduction in respect of contribution by employer to pension scheme under section 80 CCD 2 89,323। तो ये वाला फिगर आप यहाँ पे डालेंगे 89,323, देन आप इसे कंफर्म करेंगे, ठीक है। बाकी के कोई भी ऑप्शंस आपके लिए एलिजिबल नहीं होंगे, यानी कि आप उसमें इनेबल नहीं होंगे, आप उसमें कुछ भी इंटर नहीं कर सकते। ये सभी आपके क्या है सर, इनएक्टिव है।
तो यहाँ पर आपको सिर्फ एक ही डिडक्शन मिलता है सेक्शन 89232 का। यहाँ पर आप कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा तो आपका यहाँ पर एक ही डिडक्शन, अदरवाइज अगर आपका ये डिडक्शन नहीं है तो आपको कोई भी डिडक्शन नहीं मिलता है। तो टोटल डिडक्शन के हेड को आपको छूना भी नहीं है, डायरेक्ट कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करके आपको आगे मूव हो जाना। अब बात करते हैं सर टैक्स पेड की। अगर टीडीएस डिडक्ट हुआ है तो ये ऑटोमेटिकली फिगर आपका यहाँ पर आ जाएगा। टीडीएस का ऑटोमेटिक, अगर आप ऑनलाइन रिटर्न फाइल कर रहे हैं तो ऑटोमेटिक फिगर आ जाएगा। अगर नहीं आता है तो आप ये ऑप्शंस है, एड अनदर के ऑप्शंस पर आप क्लिक कर सकते हैं। टेन ऑफ डिडक्टर, जिसका भी टीडीएस डिडक्ट किया हुआ है, नेम ऑफ डिडक्टर, उनका नेम और अंडर सैलरीज और टोटल अमाउंट आप यहाँ पे एंटर करके ऐड कर सकते हैं। अदरवाइज सर आपका ऑटोमेटिकली वो फिगर वहाँ पे आ जाता है। तो ये टीडीएस का अमाउंट आ जाएगा। अगर अदर देन सैलरी अगर किसी का टीडीएस डिडक्ट किया है तो वो आपका यहाँ पे आ जाएगा। कंफर्म के ऑप्शंस पे क्लिक कीजिएगा तो आपका टैक्स पेड वाला शेड्यूल्स आपका कंप्लीट होता है। यहाँ पर अमाउंट आ जाएगा, जो भी अमाउंट आपका टीडीएस डिडक्ट हुआ है। टोटल टैक्स लाइबिलिटीज आपकी यहाँ पर आती है सर 83,381, 11,88,667। इसमें से आपने ये डिडक्शंस आपने ले लिया। टोटल इनकम आपकी 10,99,000, इसके हिसाब से यहाँ पर कैलकुलेशन हो रहा है। अब सर आपको ये चीज ध्यान रखनी है, अगर आपकी इनकम 7 लाख रुपीस तक है तो ही आपको सेक्शन 87 ए का रिबेट मिलता है, अदरवाइज आपको 3 लाख के ऊपर आपको टैक्स पे करना है। 5 लाख एक्सीडेंट 3 लाख यानी कि इनकम अप टू 6 लाख, 3 लाख से 6 लाख के बीच में 15,000 का टैक्स है, 6 लाख से 9 लाख के बीच में 30,000 का टैक्स है और 9 लाख से 12 लाख के बीच में 29,900 रुपये का टैक्स है। तो टोटल टैक्स आपका बनता है सर चौहत्तर नौ सौ नौ, सेवन फोर इस पर एजुकेशन सेस लग गया, टोटल सेस आपका यहाँ पे है और साथ में आपका ये इंटरेस्ट लगता है क्योंकि आप लेट फीस पे कर रहे हैं इसलिए इंटरेस्ट लग गया। तो टोटल टैक्स आपको पे करना है सर 83381, इस ऑप्शन पे आपको करना है कंफर्म। तो ये क्या हो गया सर, आपका टोटल टैक्स लाइबिलिटी आपकी यहाँ पर आ गई। अगर टीडीएस आपका ऑलरेडी डिडक्टेड है तो वो लाइबिलिटी के साथ में एडजस्ट हो जाएगा, अगर नहीं है तो फिर आपको पेमेंट करना पड़ेगा। अब आपको यहाँ पे करना है सर प्रोसीड। प्रोसीड करने के बाद आपको ये डिटेल्स आती है, यहाँ पे पूछता है सर पे नाउ, तो आप यहाँ पे एक बार पे लेटर के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। अदरवाइज आप पे नाउ के ऑप्शंस पर जाएंगे, वहां पर आपकी पूरी डिटेल्स ओपन हो जाएगी। फिर आपको बैंक सेलेक्ट करना पड़ेगा, बैंक में आप लॉगिन आईडी पासवर्ड एंटर कीजिएगा, वहां से उसका पेमेंट हो जाएगा। तो हम पे लेटर करते हैं। इसके बाद प्रीव्यू रिटर्न करते हैं। प्रीव्यू रिटर्न्स में आपको यहाँ पे क्लिक करना है, देन प्रोसीड टू प्रीव्यू पे क्लिक करना है। तो ये एक बार रिटर्न्स आपका पूरी तरह से प्रीव्यू हो जाता है, आप उसको एक बार पूरी तरह से चेक कर लेगा, आपने जो भी डिटेल्स यहाँ पर फिलअप की है वो सभी डिटेल्स आपकी प्रॉपर तरीके से सही है।
सही इंफॉर्मेशन आपने प्रोवाइड की हुई है तो एक बार प्रॉपर तरीके से आप चेक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे जाएंगे प्रोसीड टू वैलिडेशन के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अगर आपका पेमेंट हो चुका होता है तो वैलिडेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। यहाँ पर कंट्री इज मैंडेटरी, वहाँ पर जो कंट्री का पोर्शन है यहाँ पर ये, तो एक बार यहाँ पर ये जो कंट्री है ये आप इंटर कर लीजिए इंडिया। पिन कोड नंबर आप इंटर कर लीजिए पैंतालीस बीस सोलह, जैसे कि हमारा ये है। सेलेक्ट आपका इंदौर, देवास एरिया, ये। इसके बाद आप इसको यहाँ पे सेव कर लीजिए। वापस कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा, प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा, पे लेटर कीजिएगा, प्रीव्यू रिटर्न्स के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा, आपका रिटर्न प्रोसीड। ठीक है, अब जैसे ही आपको ये फिगर आ जाता है, एक बार प्रॉपर तरीके से चेक करने के बाद आपको करना है proceed to validation. Validation successful हो गया, प्रोसीड टू वेरिफिकेशन। अभी हमने पेमेंट नहीं किया हुआ है इसलिए ये रिटर्न वेरीफाई नहीं होगा, यानी कि अपलोड नहीं होगा। तो इस तरह से आप Form 16 से इनकम टैक्स रिटर्न यानी कि ITR-1 file कर सकते हैं। अगर आप Income Tax Expert बनना चाहते हैं या फिर अगर आप taxconsultant बनना चाहते हैं तो हमारे पास में डिटेल कोर्स है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। उसके लिए आपको नंबर आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है, आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और इस कोर्स के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना, नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मुलाकात करते हैं, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।